आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ हम देखते हैं Woman का O, B, N, P, X से क्या समन्द है सबसे पहले मैं इसे लिख लेता हूँ W, O, M, A, N Woman को यदी O, B, N, P, X लिखा जाता है तो सबसे पहले मैं इनकी Numbering डाल लेता हूँ तो W आता है 23 पे, O आता है 15 पे, M आता है 13 पे A आता है 1 पे, N आता है 24 पे, O आता है 15 पे B आता है 2 नमबर पे, N आता है 14 नमबर पे, P आता है 16 नमबर पे और X आता है 24 नमबर पे आप देखिए, यहां 23 है और पीछली साइट 24 है यहां 15 है और इसके एकदम पीछे से दूसरे नमबर पर आगे से दूसरे नमबर पर 15 है तो पीछे से दूसरे नमबर पर 16 है यह 13 है तो यह 14 है और यह 1 है तो यह 2 है पीछे से अगर जो पीछे से पहले नमबर पर आगे से 1 बढ़कर है pull मिलाकर हुआ क्या pull मिलाकर हुआ यह रहा है इसमें कि w का परिवर्तन हो रहा है x में w का परिवर्तन किस में हो रहा है x में हो रहा है और o का जो परिवर्तन हो रहा है o का परिवर्तन हो रहा है वो हो रहा है p में पीछे से किस में हो रहा है P में परिवर्तन हो रहा है और M जो middle का है जो बीच का है M M जो बीच का है उसका एकड़म सामने हो रहा है परिवर्तन आप देखोगे M किसमें चेंज हो रहा है N में चेंज हो रहा है और आप गोर से देखोगे A किसमें change हो रहा है इधर देखिए A B में change हो रहा है मतलब एक में एक जुड़ रहा है दो N किस में change हो रहा है N change हो रहा है O में पुल मिलाकर बात यह हुई कि आगे वाला पीछे वाले में change हो रहा है मतलब एक बढ़कर और सुरू से जो दूसरा है और लास से दूसरा हो रहा है एक बढ़कर इस परकार क्या हो रहा है चाइल्ड का हम देखते हैं C, H, I, L, D, चाइल्ड और चाइल्ड की नमरिंग देखते हैं यह आता है 3 नमबर पर 3, H आता है 8 नमबर पर, I आता है 9 नमबर पर, L आता है 12 नमबर पर, D आता है 4 नमबर पर, पहले हम C को change करते हैं, इक दम लाष्ट में जाएगा, तो C है, तीन नमबर पे तो एक जोड दूँगा, तो 4 पीछे क्या जाएगा? ठीक है आगे बढ़ता हूँ H दूसरे नमबर पर या सुरू से यह तो लाश्ट से दूसरे नमबर पर H में एक जोड़ कर आएगा 8 में एक जोड़ा 9 9 में क्या आएगा आई और अब यह आई है, I किसमें चाहिए है 12 में एक जोड़ूँगा तो 13 13 पर क्या हता है, M D, D आता 4 4 में एक जोड़ूँगा तो 5 5 पर क्या होता है, E तो आपका उत्तर क्या होगा E, M, J, I, D क्या उत्तर होगा E, M, J, I और D, आपका उत्तर होगा E, M, J, I, D कौन सा नमबर ओप्शन? तीन नमबर ओप्शन ही सही होगा